नमस्कार, मैं हूँ Ekta Sodhi और आप देख रहे हैं Sahitya Srijan। आज Sahitya Srijan में बात होगी साहित्य की, संस्कृति की, और इसके लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है हरियाणा साहित्य एवं संस्कृति अकेडमी पंचकुला के डायरेक्टर Dr. Dharmdev Vidarathi जी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते जी। नमस्ते जी।
शुरुआत करते हैं Dr. Dharmdev की जर्नी से। आज साहित्य और संस्कृति अकेडमी पंचकुला के डायरेक्टर असल में एक एजुकेशनिस्ट हैं, वो शिक्षक भी रह चुके हैं, सोशल वर्कर भी हैं। तो शुरुआत करते हैं आपकी जर्नी से। डॉक्टर साहब, कहाँ से शुरू हुई और कैसे आगे बढ़ी?
मैं मुख्यतः शिक्षा से संबंधित रहा हूँ और मैंने अपना जीवन 21 वर्ष की आयु से प्रारंभ किया और मैं उन सौभाग्यशाली लोगों में हूँ जिन्होंने शुरू में ही सबसे पहले प्राचार्य का कार्यभार से ही शुरू किया।
जी। जी। ओके।
गुरुकुल कुरुक्षेत्र से मैंने अपना जीवन शुरू किया।
जी।
उससे पहले मैंने कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से एमए इतिहास, पीएचडी और बीएड की।
जी। जी। ओके।
उसके बाद गुरुकुल कुरुक्षेत्र, गुरुकुल शिक्षा प्रणाली मेरे लिए नई थी, लेकिन मैंने उसे एक चैलेंज के रूप में एक्सेप्ट किया।
जी।
और कुछ दिन, जब पहले दिन ही मैं वहाँ गया तो मैं आपको बताना चाहूँगा, तो मैंने पूछा मुझे काम क्या करना होगा, तो वहाँ जो प्रधान जी थे उन्होंने कहा कि हमारी एक गौशाला है, वो आपने देखनी है, उसमें पचानवे पशु हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
इसके अलावा हमारी ढाई सौ एकड़ ज़मीन है, उस पर खेती करवानी है।
जी। जी।
एक मैस है, साढ़े तीन सौ बच्चे उसमें खाना खाते हैं।
जी।
एक बिल्डिंग है, नई है पुरानी है, उसकी रिपेयर करनी है।
जी।
तो जैसे जैसे वो बोल रहे थे तो मुझे चक्कर आ रहे थे, क्योंकि मुझे इन सारे कामों में से किसी का भी कोई अनुभव नहीं था।
जी। जी, जी।
और मैं बीएड का लास्ट पेपर, आखिरी पेपर देकर वहाँ गया था। तो मैंने कहा जी मुझे तो मास्टर लगा लो, मैं तो मास्टर लगने के लिए आया हूँ।
जी, जी।
तो उन्होंने कहा नहीं, मास्टर तो मुझे बहुत मिल जाएंगे, मुझे एक ऐसा निष्ठावान ईमानदार आदमी चाहिए जो अपने काम के प्रति पूरा समर्पित हो।
हम्म। जी।
तो मैंने कहा मुझे काम आता ही नहीं होगा तो मैं समर्पित कैसे होऊंगा।
जी।
तो उन्होंने बड़ा अच्छा जवाब दिया जिसका मुझे आज तक कोई उसके पैरेलल जवाब नहीं मिला।
जी।
उन्होंने कहा कि काम करोगे तभी तो काम आएगा, क्या जन्म से कोई काम सीख कर आता है?
जी, जी। जी।
काम सीखोगे तो काम आएगा, बताइए बिना सीखे कैसे काम आएगा, तो आप काम शुरू करो।
बिल्कुल। जी।
तो इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं था और मैंने उसके बाद गुरुकुल कुरुक्षेत्र में काम किया।
और अभी तो मैं इसी से डर रहा था। फिर उन्होंने कहा हमारे प्राचार्य भी चले गए हैं, उनकी जगह भी आप ही ने काम करना है। मैंने कहा ये एक और बड़ा काम है, मैं 21 साल का नौजवान और इतना बड़ा गुरुकुल का काम कैसे करूँगा।
जी। जी।
लेकिन मैंने वो काम सफलतापूर्वक किया।
जी।
गुरुकुल के बाद फिर मुझे डीएवी कॉलेज पुंडरी में जाने का मौका मिला, मैं वहाँ प्रवक्ता के रूप में काम किया।
हम्म।
उसके बाद प्लस वन टू हरियाणा में इंट्रोड्यूस हुई, तो चार पाँच महीने बाद फिर मुझे आर्य स्कूल, जो एडिड स्कूल होता है, उसमें काम करने का मौका मिला।
जी। हम्म। जी।
उसके साथ ये कन्या गुरुकुल था खरल में, जिसमें 2200 के करीब लड़कियां पढ़ती थी, तो उसके जनरल सेक्रेटरी बनने का मुझे मौका मिला और आठ साल मैंने वहाँ पर काम किया।
जी। ओके। जी।
और उसके बाद फिर मैं डीएवी इंस्टीट्यूशंस में, जो इंग्लिश मीडियम स्कूल उन दिनों खुले थे, तो उसमें मुझे आने का मौका मिला।
ओके। हम्म।
और आजकल मैं चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद में और सिरसा के बोर्ड में काम करता हूँ।
ओके।
तो इस प्रकार मैं अपने आप को उन सौभाग्यशाली लोगों में मानता हूँ जिन्होंने हर प्रकार की शिक्षा संस्थान में काम करने का अनुभव लिया।
अनुभव किया। जी, जी।
मैंने गुरुकुल लड़कों का, लड़कियों का, फिर पब्लिक स्कूल, फिर कॉलेज, फिर एडेड स्कूल, हर तरह के इंस्टीट्यूशन में काम करके और कितने सारे 45 वर्ष मैंने सेवा की है, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है।
जी। जी। ओके, लंबी जर्नी है। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो वहीं से काम करते हुए मैंने फिर अपने अनुभवों को ही, क्योंकि साहित्य क्या है, एक साहित्यकार में कल्पना शक्ति होनी बड़ी ज़रूरी है।
हम्म। बहुत ज़रूरी है। जी।
तो मैंने सृजनात्मक जो कार्य था, जैसे मैंने सबसे पहला मेरी पुस्तक गुरुकुल में ही प्रकाशित हुई कि उस गुरुकुल की गौशाला को कैसे आधुनिक गौशाला बनाया जाए।
जी। ओके।
तो मैंने कई डेयरी फार्म का सर्वे किया और उसके बाद मैंने जो नोट्स बनाए तो लोगों ने देखकर कहा जी इसी की किताब बना दो।
जी। उसे किताब बन जाएगी। जी।
तो मैंने वो किताब बनाई उन्नत गोपालन के नाम से, और वो पूरे हर उस एरिया में, कुरुक्षेत्र के एरिया में फ्री में बंटी कि कैसे गायों की नस्ल सुधार करके हम गौ माता की जय तो बोलते हैं, लेकिन उसका पालन पोषण करने को तैयार नहीं।
ओके। हम्म। हम्म। जी।
क्यों तैयार नहीं? क्योंकि उससे दूध कम मिलता है, इनकम कोई होती नहीं।
हम्म। हम्म।
तो अगर वही गायें ज़्यादा दूध ले देने लगे तो लोग गायें पालने लगेंगे।
जी। जी, जी।
तो वो एक एक्सपीरियंस मेरा पहला रहा।
हम्म।
और इसी में मैंने एक दिन बैठे बैठे विचार किया, अभी जब मुझे चालीस साल हुए, मैं बच्चे शरारतें करते हैं सब बच्चे, एक दिन मैंने बच्चों की शरारतें याद करनी शुरू की तो काफ़ी सारी शरारतें आ गई।
जी। जी। ओके। जी।
तो मैंने कहा इन्हीं पर एक किताब लिख देते हैं। तो मैंने एक किताब लिखी शरारतें करके, नाम भी उसका शरारतें रखा।
जी। शरारतें। जी।
और वो जब स्कूलों की लाइब्रेरी में गई, मैं जाके पता करता हूँ ना किसी स्कूल की लाइब्रेरी में, क्योंकि मैं डीएवी का रीजनल डायरेक्टर भी रहा, और आजकल भी काफ़ी सारे स्कूल देखता हूँ, तो मैं पता करता हूँ कि बच्चे कौन सी किताब सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं।
जी। जी। जी।
तो लाइब्रेरियन कहती है जी सबसे ज़्यादा शरारतें पढ़ते हैं।
ओके।
कई लोगों ने मुझे कहा जी आपने हमारे बच्चों को शरारतें करनी सिखा दी तो ट्रेनिंग होगी, ट्रेनिंग बुक हो गई है शरारतों की।
हाँ जी, ट्रेनिंग हो गई। जी।
तो वहाँ से मैंने साहित्य का भी, और क्योंकि गुरुकुल एक सामाजिक परिवेश से जुड़ा होता है, उसका काम आर्य समाज का गुरुकुल है तो समाज सुधार का भी रहता है।
हम्म। जी। सुधार करने का, जी।
तो मुझे जो समाज सुधार की ललक लगी वो भी मैंने शुरू की, और आज तक मैं बड़े-बड़े कार्यक्रम करके लगभग एक हज़ार गरीब कन्याओं की शादियां मैं करवा चुका हूँ बड़े-बड़े समारोह करके।
जी। जी।
और ऐसे जींद के एरिया में जो गरीब विधवाएं हैं जिनके पास कोई साधन नहीं है, उनके भी हम, अ, सहायता करते हैं।
ओके।
तो इस प्रकार मैंने शिक्षा के क्षेत्र में, और ये मेरा सौभाग्य है कि शिक्षा के क्षेत्र में मुझे सर्वोच्च पुरस्कार, अ, बेस्ट टीचर का अवार्ड मिला।
जी। जी, ओके।
फिर उसके बाद मैंने डीएवी का जो नेशनल अवार्ड है, महात्मा हंसराज अवार्ड, वो भी मुझे मिला।
ओके।
सामाजिक क्षेत्र में मैंने काम किया तो सामाजिक क्षेत्र में, अ, red and white bravery award एक चलता था, फिलिप्स अवार्ड शायद आजकल उसका नाम है, वो मुझे दो हज़ार पाँच में अ, नेशनल लेवल पर वो प्राप्त हुआ, समाज में एक आदर्श स्थापित करने के लिए, क्योंकि मैंने अपनी मैरिज भी जाति तोड़कर बिना दहेज की, और मेरा बेटा और बेटी उन दोनों की भी मैंने जाति तोड़कर, अ, बिना दहेज मैरिज की, और तीनों में हमारे किसी की लव मैरिज नहीं, अरेंज मैरिज हैं और बड़ी सक्सेसफुल हैं वो।
जी। ओके। जी। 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 हम्म। जी। जी।
और तो वहाँ से समाज सेवा से भी जुड़े रहे, और फिर Sahitya Srijan का जो काम था, जो अपने अनुभव थे, इतिहास का मैं विद्यार्थी हूँ, आर्य समाज का इतिहास, डीएवी का इतिहास, और ये सामाजिक जो समस्याएं हैं उनको लेकर लगभग अब तक मैं चवालीस किताबें मेरी प्रकाशित हो चुकी, जिसमें गद्य भी है, पद्य भी है, और साहित्य अकेडमी से भी मेरी पुस्तकें, अ, सम्मानित हुई हैं, दूसरी कई और जगह से भी सम्मानित हुई हैं।
जी, जी। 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 ओके। हम्म। जी, जी, जी। जी।
तो शिक्षा, साहित्य और समाज सेवा, तीनों में काम करने का मुझे मौका मिला है और मैं काम कर रहा हूँ।
जी। जी, जी। एक अच्छी जर्नी आपकी रही है। अब आपकी इतनी लंबी जर्नी, 44 किताबें और हर तरह का एक्सपीरियंस समाज को लेके, बात करते हैं साहित्य की।
जी।
साहित्य संस्कृति आपस में जुड़े हुए हैं। पहले साहित्य का कुछ सोसाइटी में और लेवल था, लोग किताबें पढ़ते थे, उससे जानकारी हासिल करते थे, हर तरह की, हर फील्ड की, हर तरह की। अब कुछ और माहौल है। क्या कहना है आपका इस बारे में कि साहित्य का क्या फ्यूचर है?
साहित्य तीन शब्द हैं, साहित्य, सभ्यता और संस्कृति।
जी, संस्कृति, जी।
शब्द तीनों अलग अलग हैं, लेकिन ये तीनों आपस में जुड़े हुए हैं।
जी। जुड़े हुए हैं, बिल्कुल।
आप जब साहित्य की बात करते हैं तो साहित्य का मतलब ये हुआ, साहित्य आपको बातचीत का सलीका सिखाता है, शब्दों का चयन करना सिखाता है, किस प्रकार से आप अपनी भाषा को अलंकृत कर सकते हैं, जब वो हम सीखते हैं।
जी। जी। बिल्कुल, जी।
और संस्कृति की जब बात करते हैं तो संस्कृति रहन सहन, हमारे आपसी व्यवहार, और आपसी व्यवहार बातचीत से निकलता है।
जी। बिल्कुल। जी।
एक शब्द ही ऐसी विधा है जिससे आप किसी को अपना दोस्त भी बना सकते हैं और दुश्मन भी बना सकते हैं।
जी। दुश्मन भी बना सकते, बिल्कुल, जी।
और शब्द की चोट दुनिया के सब हथियारों से ज़्यादा खतरनाक है।
जी, जी।
आपका घाव कुल्हाड़े से लगा हो, तलवार से लगा हो, भर जाएगा, लेकिन शब्द का जो घाव है वो पूरी उम्र लोग उसकी गांठ बांध के रखते हैं कि ये मुझे ये कहा था, मुझे ये कहा था।
भर जाएगा। नहीं भूलता। जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और कई प्रगाढ़ रिश्ते भी सिर्फ शब्दों से बिगड़ जाते हैं।
बिगड़ जाते हैं। जी।
तो जब इसको रहन सहन को और इसकी बात को हम देखते हैं और अपने रहन सहन को और सुंदर बनाते हैं, संस्कार देते हैं उसमें, तो वो संस्कृति बन जाता है।
जी। जी। बिल्कुल।
और जब वो पूरे समाज की हम बात करें तो समाज के रीति रिवाज, परंपराएं, वो सब कुछ सभ्यता कहलाता है।
हुँ, हुँ। जी।
जब इसी को हम सारे को कलमबद्ध करने लगे तो ये साहित्य बन जाता है।
हुँ, साहित्य बन जाता है। जी।
आपने प्रश्न किया कि साहित्य का आजकल, मैं समझता हूँ कि आजकल खाली साहित्य नहीं, आप किसी भी विधा की बात कर लें, आप देश प्रेम की बात करो, आप समाज सेवा की बात करो, आप कोई कलात्मक विकास की बात करो, तो मैं ऐसा अनुभव करता हूँ ये एक ट्रांजिट पीरियड है, संक्रमण काल है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी। जी। जी, जी। जी।
हम एक सभ्यता से दूसरी सभ्यता की ओर बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल, जी।
और मैं तो ख़ास तौर पर ये कहूँगा कि मैं उस पीढ़ी का आदमी हूँ जिन्होंने बैलगाड़ी में यात्रा की है।
ओके।
आज बैलगाड़ी दिखाई नहीं देती।
जी, जी।
जिन्होंने नंगे पैर स्कूल में जा कर के पढ़ाई की है, सरकारी स्कूलों का वो स्तर रहा, वो सारी चीज़ें, वो जब दादा दादी नाना नानी के पास बैठ कर के लोग कहानियाँ बच्चे छोटे छोटे सीखते थे, सुनते थे, तो एक कल्पना लोक में चले जाते थे, सुनते सुनते राजा की कहानी और उसी में चले जाते थे।
ओके। जी। जी, जी। जी, जी, जी। जी।
फिर उस ज़माने में लोग नावल पढ़ते थे, उपन्यास, और उपन्यास के ऐसे शौकीन थे कि जो शुरू किया ना, लोग काम खाना छोड़ देते थे।
जी, जी। हुँ, हुँ। ख़त्म ही करते हैं।
कई लोगों को मैंने देखा वो खाना भी खाते रहते थे और वो जो आज मोबाइल का स्तर है वो उपन्यास का स्तर होता था, तो लोग उसमें डूबे रहते थे।
साथ-साथ पढ़ भी रहे। जी। जी, जी।
लेकिन आज वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, क्योंकि जो हमारी जो उपन्यास थे या जो कहानी की विधा थी, जो पठन पाठन था, वो अब मोबाइल में सहज आ गया।
जी। जी, बिल्कुल।
और विशेष रूप से क्योंकि मैं स्कूलों से भी जुड़ा रहा, कोरोना के बाद, कोरोना में जो दो साल बच्चे घर रहे, वो लिखना भी भूल गए और पढ़ना भी भूल गए।
जी। जी, जी। पढ़ना भी भूल गए, करेक्ट।
और उसके बाद स्कूलों में क्राइसिस आया कि अब बच्चों को पढ़ाएँ तो पढ़ाएँ कैसे, बच्चे पढ़ने को तैयार नहीं।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
और एक जो हमारा लाइफ स्टाइल हुआ ना, वो शॉर्टकट हो गया।
जी।
हम जीना भी शॉर्टकट में चाहते हैं, हम हर चीज़ बात भी शॉर्टकट में करते हैं।
जी। जी।
आप कहीं भी जाएं तो लोग मोबाइल में ही मस्त रहते हैं, बात नहीं करना चाहते, सिर्फ जो अपनी ज़रूरत की बात है।
जी, बात ही नहीं करते। जी। उतनी जी, जी।
इवन के घर में आप देखें कि बच्चे छोटे छोटे छुट्टियां बिताने आते हैं, नाना नानी के घर पहले जाया करते थे, अब नाना नानी कोने में बैठे रहते हैं, बच्चे मोबाइल में, बच्चे भी बेटी भी, आने का क्या फ़ायदा हुआ, कोई बात ही नहीं कर रहा आपस में।
जी। जी। <laughs> जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये सारी बात। और पहले क्या था कि महाभारत रामायण घर में होती थी, रामायण का पाठ करते थे सुबह सुबह, सब लोग उसको सुनना अपना एक पुण्य कार्य समझते थे।
जी। जी।
अब वो विधा ही खत्म हो गई।
जी।
किसी के पास धैर्य नहीं है।
जी।
लोग कहते हैं ना समय नहीं है मेरे पास, समय तो उतना का उतना ही है, चौबीस घंटे पहले भी थे, तीन सौ पैंसठ दिन साल में आज भी हैं, लेकिन वो जो समय का मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट थी, वो हमारी समाप्त हो गई।
जी, पेशेंस खत्म हो गई। जी। जी। जी।
और आज हम हर चीज़ एकदम से, अब कौन नावल पढ़े और इतना 300-400 पेज के बाद का रिजल्ट जाने, लोग तुरंत रिजल्ट जानना चाहते हैं।
जी। पेज का। जी। बिल्कुल।
लोग तो आज आप कहें ना कि भगवान है तो बच्चा कहेगा मैं तो साइंस पढ़ता हूँ, मुझे भगवान दिखाओ, जैसे ये स्विच ऑन किया ये लाइट जली, ऐसे भगवान प्रकट हो तो मैं मान लूँगा कि भगवान है।
हुँ। जी। जी। जी।
तो ये सारे स्वभाव में परिवर्तन आया और उसका असर पठन पाठन प्रक्रिया पर भी पड़ रहा है।
हुँ, हुँ। बहुत बड़ा है। जी।
और इस समय जितने लोग बुद्धिजीवी हैं
जी।
उनके सामने एक चैलेंज है।
जी।
मैं तो कहता हूँ सरकारों के सामने भी एक चैलेंज है, क्योंकि अगर साहित्य के प्रति रुचि कम हुई, अगर साहित्य समाप्त हो गया या साहित्य पढ़ना छोड़ दिया, तो सभ्यता और संस्कृति की बात पीछे रह जाएगी।
जी। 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 खत्म ही हो जाएगी। जी।
और हम कहाँ पहुँचेंगे, हमारे आचार विचार, हमारा व्यवहार वो क्या होगा, इसका किसी को नहीं पता।
जी। हुँ, हुँ।
इसलिए ये एक चैलेंज है सरकार के सामने भी और तमाम बुद्धिजीवियों के सामने कि वो आगे आएं और पठन पाठन को बढ़ावा देंगे, तभी तो कोई किताब पढ़ेगा, और कोई किताब पढ़ेगा तभी तो कोई लिखेगा।
जी। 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 तभी कोई लिखेगा। जी, जी, जी।
तो लेखक ही कम हो जाएंगे, वो कोई और रोजगार ढूंढेंगे, तो इसको इस विधा में आएगा कौन?
बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो ये एक क्राइसिस आ जाएगा पूरी सोसाइटी के लिए।
जी, जी, जी।
तो इसलिए पढ़ना पढ़ाना बहुत ज़रूरी है।
जी।
चाहे हमें ख़ास तौर पर मैं कहना चाहूँगा जो पेरेंट्स हैं उन्हें ये दायित्व लेना चाहिए कि उनके बच्चों का अगर उज्जवल भविष्य बनना है, सुख की जो बात करते हैं, आनंद की जो बात करते हैं, वो सुख और आनंद बाजार में नहीं मिलता, वो सुख और आनंद घर में मिलेगा।
जी। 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 बिल्कुल। जी।
और घर में तब मिलेगा जब कहीं से कुछ ज्ञान आप प्राप्त करेंगे। ये जो व्हाट्सएप पर छोटा मोटा ज्ञान लेते हैं ना, आधा अधूरा, इससे तो और संक्रमण हो जाएगा।
जी। जी।
तो हर पेरेंट्स ये जिम्मा ले कि मैं अपने घर में चाहे दस मिनट, चाहे बीस मिनट, चाहे आधा घंटा, मैं किसी अच्छी किताब का, वो रामायण हो सकती है, उपनिषद हो सकते हैं, या महापुरुषों के जीवन चरित्र हो सकते हैं, या आज की जो जीवन की घटनाएं घटित हैं उनको पढ़ के सुनाएं अपने बच्चों को।
जी। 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 जी, जी, जी।
जब वो पढ़ेंगे तो बच्चे उससे प्रेरित होंगे कि हाँ, पढ़ने से भी कोई ज्ञान मिलता है, और उन्हें चीज़ों को टैकल करने की समझ भी आएगी।
बिल्कुल। माहौल, हाँ, माहौल म- मिल जाएगा।
तो पढ़ना पढ़ाना बहुत ज़रूरी है।
जी, जी। इसी नोट पे साहित्य अकेडमी क्या स्टेप्स ले रही है साहित्य को आगे बढ़ाने के लिए?
हाँ, इस बात को हमारे देखो आदिकाल से हम लें, जब से मैं कहता हूँ कि मनुष्य बना है तब से ही भाषा भी बनी है, क्योंकि वो अपनी अभिव्यक्ति तो करेगा ना किसी में।
जी। जी। बिल्कुल, हाँ जी।
और सबसे पहले जो कहते हैं भगवान ने प्रकाश पैदा किया चार ऋषियों में, जिसमें अग्नि, वायु, अंगिरा, ये ऋषि थे।
जी।
इन्होंने जो ज्ञान प्राप्त किया उसको वेदों में उतारा और वेद सबसे पहली पुस्तक बनी।
जी। जी।
और आप ये देखिए, जो वेद चाहे कोई कहता पाँच हजार साल पहले लिखे गए, कोई कहता तीन हजार साल पहले लिखे गए, लेकिन जो उनमें लिखा गया वो आज तक चेंज नहीं हुआ।
जी। जी। हम्म, हम्म। नहीं हुआ। जी।
परिवार की परिभाषा जो पाँच हजार साल पहले बनाई थी कि ये परिवार होगा, वही आज भी परिवार है।
जी।
चाहे वो आदमी चांद पर चला गया, परिवार की परिभाषा नहीं बदल पाया।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
मम्मी कौन होगी, डैडी कौन होगा, बेटा कौन होगा, जो वेद में लिखा हुआ था वही आज लोग मानते हैं।
जी, जी।
उसका ये अल्टरनेट नहीं आया कि जी इसकी बजाय हम इसको पिता कह देंगे तो काम चल जाएगा।
नहीं आया, हाँ जी। जी।
पिता वही है जो वेद ने बताया कि ये परिभाषा है।
जी।
तो वहाँ से हमारी ये प्रक्रिया प्रारंभ हुई।
जी।
और उस समय से लेके आज तक इस ज़रूरत को सब सरकारों ने, चाहे वो राजतंत्र था, राजा लोग पहले दरबारों में रखते थे, कवि रखते थे, लेखक रखते थे, भाट रखते थे जो उनको गा के सुनाया करते थे, क्योंकि साहित्य की विधा में लौकिक साहित्य भी आता है, लिखित साहित्य भी आता है।
जी। जी, जी। बिल्कुल। हाँ जी। जी, जी। जी। जी।
तो लोक कथाएं प्रचलित होती थी, वो लिखी कहीं नहीं गई, गा के सुना दिया उसने, तो वो उस तरह के सृजन करते थे।
हम्म। जी। जी।
और वो उनके, चाहे मुस्लिम काल रहा चाहे हमारा हिंदू काल रहा, उनको स्कॉलरशिप वेतन देते थे, जागीरें भी दे देते थे कि ये कवि है, इसको ये जागीर मिलेगी और ये इसके आधार पर इसका काम चलेगा, ताकि आने वाले पीढ़ियों को जीने का ढंग मिले, उन कहानियों से प्रेरणा मिले, ये वो भी करते थे।
जी। जी। जी, जी, जी। एनकरेजमेंट में। जी, जी। बिल्कुल।
यही हरियाणा सरकार ने भी नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उनासी में ये अकादमी की रचना की और जिसमें उन्होंने हिंदी, संस्कृत, संस्कृत हमारी देव भाषा जिसे माना जाता है संस्कृत, और अंग्रेजी भी, और इसके साथ साथ उर्दू भी और पंजाबी भी, इन भाषाओं की एकेडमी बनाई।
ओके। जी। जी। ओके। जी। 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 ओके। जी। ओके।
इन एकेडमी का एक ही उद्देश्य रखा गया, तीन उद्देश्य हैं मुख्य रूप से इसके, कि साहित्य सृजन का कार्य करे, खुद साहित्य सृजन करे, लोगों को साहित्य लिखने के लिए और पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करे।
जी। जी। ओके। जी। प्रेरित। जी, जी।
उस प्रोत्साहन के लिए साहित्य अकेडमी में सरकार ने प्रोविजन किया कि लोगों को पुरस्कार भी मिले जिनका साहित्य उच्च कोटि का हो, वो चाहे किताब है उसने किताब लिखी, कोई किताब लिखना चाहता है तो उसको सरकार की तरफ से, अकादमी की तरफ से आर्थिक सहायता मिलती है।
हम्म, हम्म। ओके। जी, जी। जी। ओके। मिलती, अच्छा, ओके।
कोई अभावग्रस्त लेखक है, उसकी रचना तो बड़ी सुंदर है, छपवा नहीं पा रहा, तो उसे एकेडमी छपवा भी देती है।
जी। हम्म, हम्म। जी। ओके।
इसके साथ साथ फिर पुरस्कार भी रखे गए हैं, सभी विधाओं में पुरस्कार रखे गए हैं।
जी। जी।
तो वो हमारा जैसे सात लाख का पुरस्कार है जो सबसे बड़ा पुरस्कार है, तो उसमें life time achievement award Hindi academy की तरफ से जो दिया जाता है।
जी। जी।
मैं क्योंकि हिंदी और हरियाणवी इस चीज़ को देखता हूँ, तो हिंदी और हरियाणवी में, हरियाणवी के लिए भी अलग से पुरस्कार हैं।
जी, जी। ओके। ओके।
ये पुरस्कार इसीलिए रखे गए हैं। और फिर युवा पुरस्कार भी रखे गए हैं।
हम्म, हम्म। ओके।
कॉलेज स्टूडेंट, एक तो जो ट्रेडिशनल परंपरागत लिखते आ रहे हैं, आमतौर पर यही होता है कि जी वो लिख रहा था हर बार उसी को अवार्ड मिलता चला जाए।
हम्म, हम्म। जी। उसी को, जी, जी, जी।
युवा पीढ़ी कैसे आगे आए, युवा पीढ़ी को पुरस्कार देने की व्यवस्था की गई है।
जी। ओके।
ऐसे ही निबंध लेखन, कहानी लेखन, ये जो है स्कूल लेवल पर नाटक लेखन, ये स्कूल लेवल पर भी हम प्रचारित प्रसारित करते हैं।
जी। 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 जी, उसी बात पे आ रहे थे डॉक्टर साहब।
एक
साहित्य अकेडमी जनरली कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के साथ टाई अप करती है, उनको इनकरेज करती है, तो शुरुआत तो इस चीज़ की स्कूल छोटे जब बच्चे होते हैं वहाँ से होनी चाहिए, तो क्या इसके बारे में भी फ्यूचर में साहित्य अकेडमी की कोई प्लान्स हैं?
हम्म, हाँ बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक बात कही। और एक शिक्षाविद के रूप में मैं ये अनुभव करता हूँ, मैं क्या, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि छोटी आयु का बच्चा जो सीखता है, जो संस्कार लेता है, बड़ा होने के बाद नहीं ले सकता।
जी। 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 जी, आदतें पक जाती हैं।
आप देखेंगे, आप भी स्कूल में गए होंगे, एल के जी यू के जी में जो तीन तीन साल के बच्चे आते हैं ना छोटे, वो जो घर से आते हैं, जब तक वो घर की कथा अपनी मैडम को नहीं सुना लें, चाहे वो बात सुनाने की हो या ना हो, वो सारी बात सुनाएंगे और घर जाकर स्कूल की सारी बात मम्मी को सुनाएंगे।
जी। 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 ना हो। हाँ जी। जी। जो स्कूल में हुआ। जी, जी।
तो वो, और उसके बाद जो अटैचमेंट मम्मी डैडी की छोटे बच्चों के साथ होती है वो बाद में नहीं रहती।
जी। जी, जी।
छोटा बच्चा तो ये है ना कि मेरी मम्मी ही लक्ष्मी बाई है, मेरी मम्मी दुर्गा है, मेरी मम्मी दुनिया के सबसे बहादुर औरत है और सबसे समझदार है।
जी। जी।
और पिता के रूप में मेरा पिता ही हनुमान है, मेरा पिता ही भीम है, मेरा ही पिता सबसे शक्तिशाली है।
जी। जी सर।
लेकिन पांचवीं तक ये भ्रम उसका दूर होना शुरू हो जाता है।
जी।
वो कहता है नहीं नहीं ये तो कुछ कन्फ्यूजन है।
हाँ जी।
और बीए में आके तो चाहे प्रिंसिपल का बेटा हो बेटी हो, वो कहते हैं कि ठीक है प्रिंसिपल है, पीएचडी कर रखी, लेकिन पुराने ज़माने की है, अब नई बातें इसे नहीं पता।
जी। जी। जी, जी। <laughs> जी।
तो छोटे बच्चे को जो संस्कार मिल सकते हैं, पढ़ने पढ़ाने की जो बात आपने की, ये जो प्राइमरी लेवल पर आप सिखा देंगे।
साहित्य के, हाँ। जी।
अगर देखो, अगर बच्चे के माता-पिता घर में पढ़ते पढ़ाते हैं तो बच्चे पर संस्कार आएगा।
जी।
स्कूल में अगर टीचर पढ़ने पढ़ाने वाली मिल गई संयोग से, आमतौर पर टीचर जिस क्लास में सेट हो गया ना वो उसी में रहता है, पढ़ता पुढ़ता नहीं है फिर वो, वो केवल उसी क्लास का मास्टर है।
जी। जी। जी।
उसके अलावा उसे ऐसे बड़े कम टीचर हैं जो अपना ज्ञान वर्धन में लगे रहते हैं कि आगे बढ़ें आगे बढ़ें, कुछ और नॉलेज बढ़ाएं।
जी। जी। जी।
तो जो टीचर पढ़ने पढ़ाने वाली है उसकी क्लास के बच्चों में भी पढ़ने पढ़ाने के प्रति रुचि आएगी।
जी। जी, बिल्कुल।
लेकिन आप कहें कि कॉलेज में जा कर के अब कहें कि अब पढ़ो, अब फिर नहीं बन सकती, ना फिर बदल सकती।
अब आप अब हैबिट बनाओ तो वो मुश्किल। जी, जी, जी। बिल्कुल।
वो आप थोड़ी लिपा पोती तो कर सकते हैं, लेकिन वो वैसी नहीं हो सकती।
जी, जी।
हाँ, रेयर केसेस में हो जाता है कि वो तो कोई दैवी शक्ति किसी को अचानक से प्राप्त हो गई, वो एक अलग बात है, उसकी वो है।
जी। जी, जी। जी। जी, जी। जी।
तो बच्चों को छोटे लेवल पर, इसलिए हम अकादमी की तरफ से भी योजना बना रहे हैं कि स्कूली लेवल पर जा कर के स्कूल के बच्चों की कविता पाठ प्रतियोगिता या महापुरुषों पर आधारित क्वेश्चनेयर, संस्कृति पर आधारित क्वेश्चन प्रश्नोत्तरी करवाएं उनकी, ताकि वो बच्चे पढ़ के आएंगे और फिर हम उन्हें पुरस्कार दें।
जी। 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 जी, बिल्कुल। जी। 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 वो इनकरेज हो गया। जी। जी, जी।
अब स्कूल लेवल पर आमतौर पर जितने भी होते हैं ना कि यूनिवर्सिटी को टच करते हैं पहले, फिर उसके बाद कॉलेज को टच करते हैं, स्कूल को छोड़ देते हैं।
हाँ जी, जी। कॉलेज को। हाँ जी, हाँ जी। जी, जी।
ये मेरे ख्याल में उसी तरह से है कि फूल पत्तों पर तो हम घूमते रहें, जड़ पर कुछ भी नहीं है। तो जड़ में खाद और पानी अगर डालेंगे तो स्कूल से ही डलेगा और वही जाके आगे नागरिक बनना उन्होंने, वही सब कुछ है।
जी, जी, जी। जी, बिल्कुल। बिल्कुल, वही मेरा सवाल था कि साहित्य अकेडमी को यही सोचना, ये भी सोचना चाहिए कि वहाँ उस लेवल से इनकरेजमेंट मिले तो और अच्छा है। इसके अलावा बात करना चाह रहे थे हरियाणवी भाषा पे, because आप हरियाणा से कंसर्न, आपका सारा जर्नी वहाँ का रहा है।
तो अभी समय बहुत इजाज़त नहीं दे रहा, पर फिर भी एक शॉर्ट में जानना चाहेंगे कि क्या साहित्य अकेडमी हरियाणवी भाषा के लिए भी कुछ प्लान्स रख रही है?
हाँ, ये बड़ी आपने अच्छा क्वेश्चन पूछा।
जी।
मैंने काफ़ी सारा हिंदुस्तान के अनेक प्रांत देखे हैं और हमारे पास पेरेंट्स आते रहते हैं, आके कहते जी हमने तो बच्चा जी इंग्लिश मीडियम समझ के दाखिल करवाया था, ये तो हरियाणवी बोलने लगा।
जी। जी। जी।
ये सवाल सिर्फ हरियाणा के अभिभावक ही करते हैं।
जी।
हरियाणा के बराबर में पंजाब है, पंजाब का कोई अभिभावक ये नहीं कहता जी मेरा बच्चा पंजाबी बोलने लगा, मैं बड़ा दुखी हूँ।
जी। जी। जी, जी।
और हरियाणा में तो कई स्कूल ऐसे भी मिल जाएंगे आपको जो हरियाणवी को बैन कर रखा है कि हरियाणवी नहीं बोलेगा कोई, ऐसे भी हैं।
ओके। जी।
तो हरियाणवी को समझते हैं कि जी इसको बोल लिया तो एक तरह से बदतमीजी की भाषा है ये तो।
जी, जी।
तो इसलिए हरियाणवी भाषा को वो बढ़ावा नहीं मिला, वो एक बोली बन करके रह गई।
जी। जी।
जबकि हरियाणवी एक सरल, एक स्पष्ट, आप इतनी बड़ी बात को एक शब्द में कह सकते हैं, हरियाणवी में वो बात है, तो आप उस बात को कभी भी कह सकते हैं।
हम्म। जी।
तो हरियाणवी बोली को भाषा में कैसे बदला जाए, उसकी अपनी व्याकरण हो, उसकी अपनी वर्ण हो, उसके अपने स्वर व्यंजन सब कुछ अपना हो।
जी।
हरियाणा की लोकोक्ति, हरियाणा के मुहावरे, वो सारे जो पहले चलते थे, सांग की एक संस्कृति थी, वो भी लुप्त प्राय है।
जी। पूरी ग्रामर होनी चाहिए। जी, जी। जी, जी। जी, जी।
तो उन सारी चीज़ों को जीवंत करने के लिए अकादमी ने ये तो किया हुआ कि हम पुरस्कार देंगे, कोई लिख के लाएगा, लिखेगा तो तब ना जब आगे कोई पढ़ने वाला भी होगा।
जी। जी। जी, जी। पढ़ने वाला। जी, जी।
जब भाषा ही नहीं होगी, थोड़े दिनों में आप देखते हैं आज से चालीस साल पहले जो हरियाणवी बोली जाती थी वो अब चालीसवें हिस्से पर ही आ गई है।
जी। जी।
तो जब पढ़ने वाला ही नहीं होगा तो उस किताब के लेखक क्या करेंगे।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, वही कि इस भाषा को भी अ, इसकी अपनी पहचान देने के लिए अकेडमी को इस तरफ जाना चाहिए।
बिल्कुल, हम इस पर लगे हुए हैं कि कुछ करें इस दिशा में।
अ, डॉक्टर साहब, बातों में बहुत मज़ा आ रहा था, अभी तो बहुत सारी चीज़ें डिस्कशन में थी, लेकिन समय इजाज़त नहीं दे रहा है।
अच्छा, समय हो गया।
जी, जी, आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात करेंगे नए टॉपिक के साथ, नए गेस्ट के साथ।
<laughs>
आज के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
नमस्ते जी।